Hi guys, welcome back to my channel.
तो आज हम बनाने वाले हैं गाइस आलू के पराठे।
आलू के पराठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर क्या किया है, दो कटोरी आटा लिया है। आटे में हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यस, मैं यहाँ पर इसको मिक्स कर लेती हूँ। नमक मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच तेल डाला है। अब हम इसको भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल मिक्स करने के बाद अब हम थोड़ा थोड़ा पानी लेके इसको गूँथ लेंगे आटे को। तो यहाँ पर जो आटा है आपको एकदम सॉफ्ट रखना है, ज़्यादा ना टाइट ना पतला करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा आटा है गूँथ कर तैयार हो चुका है। मैं इसमें ऐसे ऐसे मुक्की कर लेती हूँ ताकि क्या होता है ना, इसमें गेठा नहीं बनती है। तो यहाँ पर एकदम सॉफ्ट बनेगा हमारा आटा। तो फाइनली हमारा आटा बनकर तैयार हो गया है। मैं इसको रख दूँगी 10 से 15 मिनट के लिए, लेकिन उससे पहले हम इसमें क्या करेंगे, ऑयल लगाएंगे इसके ऊपर से। तो तेल लगाकर हम छोड़ देंगे इसको 10-15 मिनट के लिए गाइस। पराठे की पिट्ठी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आलू को उबाल के रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, इन आलू को करेंगे कद्दूकस। और कद्दूकस आपको मोटे साइड से यूज़ करना है, बारीक साइड से नहीं करना है। तो यहाँ पर सारे आलू हम कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने के बाद हम क्या करेंगे, मैंने इसमें तीन बड़े प्याज कट कर लिए हैं बारीक बारीक, और चार से पाँच हरी मिर्च। मैं इसमें प्याज और हरी मिर्च मिक्स कर दूंगी। तो यहाँ पर मैंने इसमें हरी मिर्च प्याज डाल दिए हैं। इसके बाद हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पर हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, सॉरी पिसा हुआ धनिया। तो पिसा हुआ धनिया मैंने डाल दिया है। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी हल्दी। हल्दी बहुत थोड़ी डालनी है आपको। उसके बाद थोड़ा सा डालेंगे इसमें Garam masala. Garam masala डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे गाइस Chaat masala. चाट मसाले से जो स्वाद आता है ना पराठे में, एकदम लाजवाब आता है, आप ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर हमने Chaat masala भी इसमें डाल दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे नमक। स्वाद अनुसार आपको नमक ऐड करना है, क्योंकि हमने क्या किया था, आटे को गूंथते टाइम भी हमने उसमें आटे में नमक मिक्स किया था, तो आपको उसी हिसाब से इसमें नमक ऐड करना है। तो अब हम क्या करेंगे, जितने भी हमने इसमें मसाले डाले हैं हम इनको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यस, आपको इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है गाइस, ताकि जो मसाले हैं हमारे सारे आलू में एकदम मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे मसाले हमारे मिक्स होने शुरू हो चुके हैं। तो इसी तरीके से आपको सारे मसाले, प्याज जो भी हमने डाला था इसमें हम मिक्स कर देंगे।
तो यस, तो ये ऑलमोस्ट हमारी जो पिट्ठी है, जो इसमें फिलिंग है पराठे वाली, वो बनकर तैयार हो चुकी है। तो ये हमने बना ली है। तो चलिए हम पराठे बनाने करते हैं शुरू। 10 से 15 मिनट बाद जब आप चेक करेंगे आटे को तो हमारा आटा इतना सॉफ्ट सॉफ्ट सा हो जाएगा। तो चलिए हम इसकी लोई बना लेते हैं। तो यहाँ पर जो लोई है गाइस, हम पतली पतली बनाएंगे, क्योंकि हम क्या करेंगे, हम बनाएंगे डबल वाले परांठे। एक होता है कि आपने एक परांठा लिया और उसमें आपने फिलिंग करके उसको सिंगल प्रेस करके आपने उसको परांठा बना के तैयार किया। बट अभी हम जो बनाने वाले हैं, हम बनाने वाले हैं डबल वाले परांठे से। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमने पतली लोई ली है, दूसरी भी लोई हम बना लेंगे। तो यहाँ पर हमें एक साथ दो परांठे बनाने हैं। तो जो दूसरा हमारा परांठा है उसमें डालेंगे हम जो आलू की फिलिंग है, इसको पूरी अच्छे से फैला लेंगे। तो जो दूसरा परांठा बनाया था वो इसके ऊपर ऐसे कवर कर देंगे। तो यहाँ पर आपको इस दोनों रोटी को आपस में कवर कर देना है अंदर फिलिंग करने के बाद। तो यस, आप देख सकते हो, और एक्स्ट्रा मैं हटा देती हूँ। अब मैं इसको ऐसे बारीक बारीक इसके किनारे दबा देती हूँ, क्योंकि क्या होता है ये फट जाते हैं। तो मैं इसको हल्के हल्के हाथों से ऐसे प्रेस कर रही हूँ और ये एकदम ऐसे हो गया है सॉफ्ट। तो मैं इस पर हल्के हाथों से ऐसे अपना बेलन दोबारा से चलाऊंगी इस पर। बट यहाँ पर जो इस पर हाथ है आपको बहुत हल्के हल्के से फेरना है गाइस, वरना क्या होता है पराठा हमारा फटने का भी डर रहता है। तो यहाँ पर हमने जो पराठा है बनाकर तैयार कर दिया है। अभी हम इस पे तेल लगाएंगे। तो यस, पराठा एकदम बनकर तैयार हो गया है। आपको इसी तरीके से सारे पराठे बना लेने हैं। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, जो इसके किनारे हैं उस पर हल्के हल्के हाथों से पूरा बेलन फेरना है ताकि किनारे पतले हो जाएं। तो चलिए हम तवे पर डाल देते हैं। तो यहाँ पर एक साइड से एकदम सिक चुका है, हम इसको पलटेंगे और यहाँ पे लगाएंगे इस पर तेल। यहाँ पर जो गैस की फ्लेम है गाइस आपको लो ही रखनी है, वरना पराठा हमारा जल भी सकता है। अब हम इसको पलट कर लगाएंगे दूसरी साइड से। तो हमने क्या किया है गाइस, दूसरी साइड भी लगा लिया था, बाकी मैंने इसको पलट दिया है। तो आप देख सकते हो जो गैस की फ्लेम है लो है, तो इसलिए हमारा पराठा थोड़ा येलो येलो है, वरना क्या होता है इसमें ना ऐसे ब्लैक ब्लैक छींटे से बन जाते हैं अगर आप हाई फ्लेम पे बनाते हैं तो। तो यहाँ पर जो पराठा है हमारा ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुका है गाइस। तो यस, ये बहुत ही अच्छी तरीके से सिक चुका है। तो चलिए मैं इसको उतार लेती हूँ। तो यहाँ पर हमारा जो आलू का परांठा है बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए हम इसको सर्व करते हैं।
तो इसी तरीके से मैंने सारे परांठे को बनाकर तैयार कर लिया था। तो यहाँ पर मैं एक प्लेट में इसको रख देती हूँ और आप इसको दही के साथ, सॉस के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही यम्मी लगते हैं गाइस। होप आपको रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। तो मैं आपको दिखा देती हूँ उसके अंदर की फिलिंग कैसी है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहा है। तो आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करना गाइस। मैं मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ।